हेलो फ्रेंड्स, मैं dr sushila saini आज आपसे ये बात करने जा रही हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपको Prolapse है। बहुत सारी क्वेरीज हैं हमें इस बारे में कि हम नहीं आइडेंटिफाई कर पा रहे कि हमें Prolapse है या नहीं है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर Prolapse होता क्या है। Prolapse का मीनिंग होता है कि बच्चेदानी का अपने जगह से खिसक कर नीचे की तरफ आ जाना Prolapse कहलाता है। कि यदि यूट्रस अपने नॉर्मल पोजीशन से खिसक के नीचे आता है तो उसे नॉर्मल भाषा में या मेडिकल लैंग्वेज में Prolapse कहा जाता है। Prolapse के साथ यूट्रस के साथ साथ ही ब्लैडर यानी कि जो पेशाब की थैली होती है वो भी नीचे खिसक के आ जाता है, जिसे सिस्टोसील कहा जाता है। और कई बार लैट्रिन की थैली यानी रेक्टम भी नीचे खिसक के आ जाता है, जिसे रेक्टोसील कहा जाता है। तो सारे कॉमन टर्म्स में यदि आपको ब्लैडर खिसक के आ रहा है तो भी आपको लगता है कि आपके शरीर का कोई हिस्सा नीचे दिख रहा है या कुछ बाहर निकल रहा है, या लैट्रिन की थैली नीचे खिसकी तो वो भी आपको सेम ही लगता है। बट ये डायग्नोसिस थोड़ा अलग-अलग होता है, बट कॉमन भाषा में सबको Prolapse कह दिया जाता है। अब आपको इसका पता चलने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम जो आएगा कि आपको नीचे भारीपन लग सकता है, पहली चीज़। दूसरा, आपको लगता है कि जब भी आप टॉयलेट के लिए बैठते हैं, उकड़ू बैठते हैं, तो आपको शरीर का कोई हिस्सा यानी वजाइना का कोई पार्ट नीचे निकला हुआ दिख सकता है, जो कि Prolapse में काउंट हो सकता है। तीसरा, इसके अलावा आपको हो सकता है कि डिस्चार्ज ज़्यादा हो जाए या किसी प्रकार की आपको ब्लीडिंग शुरू हो जाए। तो उस ऐसे केस में जब यूट्रस या सर्विक्स यानी बच्चेदानी का मुंह बाहर निकला होता है तो उसमें घाव बन जाते हैं और वहाँ से ब्लीडिंग भी शुरू हो जाती है। और कई बार ये Prolapse परमानेंट हो जाता है, यानी कि चलते फिरते लेटते ये हमेशा बाहर ही रहता है, या फिर कई स्थिति में जब आप लेटते हैं तो ये अपने आप अंदर चला भी जाता है। तो यानी कि कोई चीज़ ऐसी जो आपको चलते फिरते टाइम, उकड़ू बैठते टाइम आपके इंट्रॉइटस यानी कि योनि द्वार के बाहर दिख रही है और जब आप लेटते हैं तो वो अंदर चली जाती है, तो ये अमूमन Prolapse ही होता है, बट हमेशा नहीं होता है। और क्या ऐसी चीज़ हो सकती है कि जो आपको Prolapse के जैसी लग सकती है? तो सबसे कॉमन होता है कि शरीर का कोई हिस्सा में कोई गांठ बन गई है, यानी कोई वजाइनल ट्यूमर हो सकता है, वजाइनल पॉलिप हो सकता है, वो भी योनि द्वार के बाहर या इंट्रॉइटस के बाहर दिखाई दे सकता है, जो आपको Prolapse जैसा लग सकता है। दूसरा, बच्चेदानी के अंदर से कोई ट्यूमर निकल के आ सकता है, कोई गांठ बन सकती है, जैसे फाइब्रॉइड हो सकता है, पॉलिप हो सकता है, वो भी जब बहुत बड़ा हो जाता है तो निकल के बाहर की तरफ आ जाता है और जब आप उकड़ू बैठते हैं तो वो भी बाहर दिखाई देने लगता है और उससे भी ब्लीडिंग होती है, तो वो भी आपको सेम Prolapse जैसे सिम्टम देगा, क्योंकि उसमें भी आपको ब्लीडिंग होगी, भारीपन लगेगा, दर्द होगा और शरीर का कोई हिस्सा बाहर दिखेगा। इसके अलावा कई बार रेक्टल Prolapse होता है, यानी कि रेक्टम का भी कुछ हिस्सा बाहर निकल के आ जाता है जो लेटरिन के द्वार से यानी एनस से बाहर दिखता है, तो वो भी कई लोग उससे कंफ्यूज कर सकते हैं, तो वो रेक्टल Prolapse में काउंट होता है, ना कि uterine prolapse में।
तो इस तरीके से तीन चार तरीके के डीडी डिफरेंशियल डायग्नोसिस होते हैं जो कि डॉक्टर आपको चेक करके बता सकता है। इसलिए जब भी आपको लगता है कि इनमें से कोई भी एक सिम्टम आपको मिल रहा है तो आप डॉक्टर के पास जाइए चेकअप कराने के लिए और प्रेफरेबली गायनिकोलॉजिस्ट के पास ही जाइए, क्योंकि गायनिकोलॉजिस्ट ही आपका पर वजाइनल एग्जामिनेशन कर सकती हैं, यानी कि नीचे से आपको लिटा कर नीचे से आपको देख सकती हैं। तो वो जब आपको लिटा कर चेक करेंगी तो वो एग्जैक्टली बता पाएंगी कि ये जो शरीर का हिस्सा बाहर निकल रहा है वो क्या चीज़ है, कि वो कोई ट्यूमर है, पॉलिप है, या फिर कोई लेटरिन की थैली, पेशाब की थैली, या यूट्रस नीचे आ रहा है, यानी कि बच्चेदानी नीचे खिसकी हुई है। तो डॉक्टर के अलावा आपको कोई कम्प्लीटली नहीं बता पाएगा कि एग्जैक्टली Prolapse है या नहीं है। लेकिन आपको ये समझना है कि आपके शरीर का कोई हिस्सा इंट्रॉइटस यानी योनि द्वार के बाहर दिख रहा है तो वो Prolapse हो सकता है। अब डॉक्टर यदि आपको कंफर्म कर देते हैं कि Prolapse है तो फिर आपको ये सोचना पड़ेगा कि अब इसका इलाज क्या है। तो उसके इलाज के लिए जनरली जो डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं वो ये कहते हैं कि बच्चेदानी नीचे खिसक गई है तो अब इसे निकालना पड़ेगा। बट एक यही इलाज नहीं है, और भी इलाज है, यानी कि यदि बच्चेदानी में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है तो उसे निकालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, उसे आराम से ऊपर ले जाके सेट किया जा सकता है। ये एक प्रकार का हर्निया होता है, तो जैसे हर्निया का ऑपरेशन होता है, जाली लगाकर उसको सपोर्ट कर दिया जाता है, तो ऐसे ही सेम Prolapse के अंदर भी बच्चेदानी के ऊपर मैश यानी कि जाली लगाकर उसको स्टिच करके ऊपर की तरफ टक कर दिया जाता है, जिससे कि उसे नॉर्मल पोजीशन पर प्लेस किया जा सके और वो अपनी पोजीशन पर बनी रहती है और फिर बाहर निकल कर नहीं आती है। क्योंकि जो Prolapse की समस्या होती है वो बच्चेदानी के जो आसपास के सपोर्ट स्ट्रक्चर्स जो टिश्यू होते हैं वो कमज़ोर होने की वजह से नीचे खिसक के आ जाती है। तो अब यदि उसके सपोर्ट स्ट्रक्चर्स को अपन ने जाली से सपोर्ट करके उसे ऊपर खींच कर पिक कर टक कर दिया तो वो अपने नॉर्मल पोजीशन पर बनी रहेगी और आपको ये समस्या दोबारा नहीं होगी। यदि एक बार ऑपरेशन हो जाता है और वो सक्सेसफुल होता है तो ये परमानेंट होता है, ये बार बार फिर समस्या नहीं होती है और इसका 90 टू 95% तक ऑपरेशन सक्सेसफुल होता है। लेकिन 1 से 5% केसेस के अंदर फेल भी हो सकता है, जिसमें कि बच्चेदानी वापस नीचे खिसक सकती है, बट डेफिनेटली उतनी नहीं खिसकती कि जितनी पहले है। तो अगर आपको पहले बिल्कुल बच्चेदानी बाहर दिखाई दे रही थी तो हो सकता है कि बाद में वो बच्चेदानी के मुंह तक आ रही हो या थोड़ा सा नीचे की तरफ खिसकी हो, लेकिन 100% वो पूरी बाहर, पूरी तरीके से बाहर नहीं खिसकती है। इसलिए दूरबीन से ये किया गया ऑपरेशन हमेशा सक्सेसफुल होता है। आप बेफिक्र होकर आराम से ये ऑपरेशन करवा सकती हैं और ये ऑपरेशन हमेशा 3 छेद बनाकर किया जाता है, जिससे कि इसमें कोई चीरा नहीं लगता और रिकवरी बहुत फास्ट होती है। 1 से 2 दिन से के अंदर ही अस्पताल से छुट्टी हो जाती है और 5 से 7 दिन के बाद अपने काम पर आप ज्वाइन भी कर सकती हैं। तो मैं समझती हूँ कि इस वीडियो में आपको ये समझ में आ गया कि आपको Prolapse का पता कैसे चलेगा और Prolapse का मैनेजमेंट क्या है, यानी कि Prolapse का इलाज क्या है। इसके अलावा यदि आपके और कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपको फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।